भारत के प्रस्ताव पर जहां डब्ल्यूटीओ में कई देश साथ आ गए तो वहीं अमेरिका ने साथ नहीं दिया। जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं इन सब के बीच में अचानक से रूस को चीन झटका क्यों दे रहा है और युआन देने से मना क्यों कर रहा है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। क्या भारत रूस की मदद कर सकता है? जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। विदेश में रह रहे या काम कर रहे लोगों को अपने परिवार को पैसा भेजना अब सस्ता पड़ने वाला है। विदेश से अपने देश भे देश पैसे भेजने पर लगने वाले शुल्क यानी कि रेमिटेंस में कटौती की जा सकती है। विश्व व्यापार संगठन ने भारत के विदेश से आने वाले रेमिटेंस पर लगने वाले शुल्क को कम करने के प्रस्ताव का समर्थन किया है। अधिकारियों का कहना है कि अमेरिका को छोड़कर अधिकांश देश सस्ती, तेज और अधिक सुलभ सीमा पार पेमेंट सिस्टम के पक्ष में है। यूरोपीय यूनियन ने भी भारत के इस प्रस्ताव का समर्थन किया है। इंडोनेशिया, फिलीपींस और दक्षिण अफ्रीका ने इस विषय पर भारत का समर्थन किया है। भारत ने लेन देन लागत को कम करने के लिए तेज भुगतान प्रणाली सहित डिजिटल भुगतान बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने के लिए जोर दिया है। क्रॉस बॉर्डर रेमिटेंस का मतलब वो पैसा होता है जो विदेशों में रहने वाले प्रवासी अपने देश में अपने परिवार वालों को भेजते हैं। भारत की अर्थव्यवस्था में रेमिटेंस का भी एक अहम योगदान है। साल 2023 में भारत को विदेशों में बसे भारतीयों से कुल 125 अरब डॉलर का रेमिटेंस मिला था। ये पूरी दुनिया में सबसे अधिक है। भारत के बाद मैक्सिको सड़सठ बिलियन डॉलर, चीन 50 बिलियन डॉलर, फिलीपींस 40 बिलियन डॉलर, मिस्र 24 बिलियन डॉलर ऐसे देश हैं जिन्हें सबसे अधिक रेमिटेंस मिलते हैं। भारत को सबसे अधिक रेमिटेंस अमेरिका से, उसके बाद यूएई से, सऊदी अरब से, कुवैत से, सिंगापुर से मिलता है। रेमिटेंस के नाम पर कई देश अधिक शुल्क वसूलते हैं। भारत ने इसी दर को कम करने को लेकर प्रस्ताव रखा था, जिसे कई देशों का समर्थन भी मिला। जानकारों के मुताबिक कम रेमिटेंस से देशों के बीच असमानता को कम करने में मदद मिलेगी। खासकर भारत जैसे विकासशील देशों को इससे काफी मदद मिलेगी। वर्तमान में रेमिटेंस चार्ज औसतन छह दशमलव एक आठ प्रतिशत है, जिसे तीन प्रतिशत तक कम किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। भारत ने जो प्रस्ताव दिया है उसके अनुसार वर्क प्रोग्राम में रेमिटेंस की लागत, ट्रेंड और व्यापार संबंधी विकास की फिर से समीक्षा करनी चाहिए। प्रस्ताव में कहा गया कि इस बात पर विचार किया जाना चाहिए कि कैसे टेक्नोलॉजी, नए मार्केट प्लेयर्स का आना और अलग-अलग आपूर्तिकर्ता, नए-नए स्रोत और उप-, उपभोक्ताओं का बदलता व्यवहार रेमिटेंस को प्रभावित कर रहा है। भारत ने यह भी प्रस्ताव दिया कि वर्क प्रोग्राम रेमिटेंस की लागत, इसे कम करने से जुड़ी चुनौतियों की भी जांच होनी चाहिए। खैर, अब अगर ये रेमिटेंस चार्जेस कम होते हैं तो भारत आने वाले पैसे की मात्रा और भी ज़्यादा बढ़ेगी। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ चाइना को एक बड़ा झटका दिया है अमेरिका ने और इस झटके का असर भी दिखना शुरू हुआ है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं, रूस ने तहलका मचा दिया ये कहकर कि रूस बातचीत कर रहा है चाइना से युआन में लोन लेने के लिए। रूस के फाइनेंस मिनिस्टर ने इस बात की घोषणा की थी कि इन्होंने कहा कि हम डिस्कस कर रहे हैं अपने चाइनीज काउंटर पार्ट से, हम लोन लेना चाहते हैं युआन में, लेकिन अभी तक कुछ निर्णय नहीं हुआ है, नेगोशिएशंस वगैरह चल रहे हैं। अब ये एक बहुत बड़ा झटका था। आपको बता दें कि जो डॉक्टर एस जयशंकर ने रायसीना डायलॉग में जो बात कही, वो बात तो बिल्कुल सही साबित हो रही है। मिंट की खबर देख सकते हैं आप, जिसमें डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा था कि आप लोग दुनिया के दुनिया का एक बड़ा हिस्सा ये कहता है कि चाइना और रूस एक साथ आकर खड़े हो रहे हैं, ये एक धुरी बन रहे हैं, लेकिन चाइना के तरफ धकेल कौन रहा है? चाइना की तरफ आप ही धकेल रहे हो। इन्होंने कहा था कि ये बहुत बहुत अच्छी बात है अगर हम रूस को मल्टीपल ऑप्शंस दे रहे हैं कि तुम्हें अकेले चाइना की तरफ जाने की जरूरत नहीं है, तुम हमारे तरफ भी आ सकते हो, तुम औरों के तरफ भी आ सकते हो। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए आप, ये रूसी फाइनेंस मिनिस्टर का बयान जैसे ही आया वैसे ही ये कहा जाने लगा कि इसका मतलब है कि जो डिपेंडेंसी है चाइना के ऊपर रूस की, वो डिपेंडेंसी अब लगातार बढ़ती जा रही है और ये डिपेंडेंसी एक बड़ा खतरा है। लेकिन चाइना अभी भी यहाँ पर तैयार नहीं हो रहा है। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट की एक रिपोर्ट देखिए, चाइना रूस को युआन में लोन नहीं देना चाह रहा है। और कहाँ गई वो नो लिमिट पार्टनरशिप? पार्टनरशिप में नो लिमिट की बात कही थी जब राष्ट्रपति पुतिन और जिनपिंग मिले थे, पर यहाँ ऐसा लगता है जैसे नो लिमिट वाली कोई चीज नहीं रही है। क्यों नहीं चाह रहा है? तो चाइना के बैंक बहुत बड़ा कारण बन रहे हैं। चाइना के बैंक रूस को लोन नहीं देना चाहते हैं, इसके पीछे एक बड़ा कारण है। अभी हाल फिलहाल में क्या हुआ है, यूएस, यूरोपीय यूनियन, यूके ने सीधे सीधे रूसी कंपनियों के ऊपर बैन लगाया सो लगाया, चाइनीज कंपनियों के ऊपर भी बैन लगाया है। कुल तिरानवे कंपनियों के ऊपर बैन लगे हैं, रूस के, चाइना के, तुर्की के, यूएई के, किर्गिस्तान के, भारत के, साउथ कोरिया के भी। तो ये इन पर आरोप लगा है कि आप किसी न किसी तरीके से रूस को इस युद्ध में मदद कर रहे हैं। हालांकि जैसे ही ये प्रतिबंध लगे थे, चाइना का ग्लोबल टाइम्स गुस्साया था और इन्होंने कह दिया था कि भैया तुमको क्या लगता है ये सब लगाकर तुम जीत जाओगे, तुम जीतोगे नहीं। फिर स्क्रीन पर एक और आर्टिकल देखिए, कॉमर्स मिनिस्ट्री ने कसम खा ली है कि हम जाएंगे इस बार डब्ल्यूटीओ की मीटिंग में, हम बात करेंगे, अमेरिका ये कैसे कर सकता है, हमारे चाइनीज फर्म्स के ऊपर कैसे प्रतिबंध ठोक सकता है। कॉमर्स कॉमर्स मिनिस्ट्री ने कहा कि हम इस मुद्दे को लेकर एक्शन लेंगे, जो भी जरूरी कदम है उन कदम को उठाएंगे। चाइना यहाँ परेशान हो रहा है, हालांकि इस कार्टून के जरिए अपनी परेशानी को कम करना चाह रहा है। पर अमेरिका का क्या कहना है, स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए। China has a lot to lose. अभी चाइना को अभी बहुत कुछ खोना बाकी है। अमेरिका का कहना है कि हम चाइनीज फर्म्स के ऊपर अभी और भी ज्यादा एक्शन लेंगे, जिसने रूस को इस युद्ध में कहीं ना कहीं मदद किया है। वैसे आपको बता दें, ये अमेरिका कंसीडर कर रहा है, ये जो आर्टिकल है, इस आर्टिकल में इस बात को कहा जा रहा है कि लॉ मेकर बहुत जल्द एक और प्रपोजल लाने वाले हैं, जिस प्रपोजल में कहीं ना कहीं चाइना के ऊपर एक बड़ी तबाही टूटने वाली है और ये तबाही चाइना को प्रतिबंधों में ढकेलेगी। तो चाइना यहाँ पर खुद ही बुरी तरीके से परेशान दिख रहा है और चाइना प्रतिबंधों से बच प्रतिबंधों से बचना चाह रहा है। यही वजह है कि चाइना रूस को लोन नहीं दे रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देख सकते हैं आप, ये रूस के जो एम्बेसडर हैं भारत में वो हैं। इन्होंने क्या कहा था, डेनिस अलीपोव, इन्होंने कहा था कि अमेरिका भारत के ऊपर प्रतिबंध लगाने की धमकी दे रहा है ताकि भारत और रूस के संबंध खराब हो जाएं। अमेरिका अपनी जो भी कोशिशें कर रहा है, पर यहाँ पर चाइना ने एक रुख दिखला भी दिया है। स्क्रीन पर 23 फरवरी की ये आर्टिकल देख सकते हैं आप। यहाँ पर चाइना की फॉरेन मिनिस्ट्री यूक्रेन के साथ मुलाकात करने वाली है। वीकेंड में म्यूनिख में चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी ने यूक्रेनियन समकक्ष दिमित्री कुलेबा के साथ मुलाकात की और ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं वो दूर होना चाहते हैं रूस से, रूस की वजह से अपनी कंपनियों के ऊपर प्रतिबंध नहीं झेलना चाहते। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।